तो हलो गाइज आपका स्वागत है ड्रैक स्टार गेमिंग के एक और नहीं वीडियो में तो आज के वीडियो के टॉपिक रहेगा यहां पर बेस्ट कस्टम एच्टी फॉर टू फिंगर प्लियर्स तो ऐसा नहीं है गाइज मैं आपको कस्टम एच्टी बताऊंगा एक कि इस इस कस्टम एच्टी को फॉलो करोगे तो आपके पके जो है अच्छा अच्छा गेम प्ले कर पाऊए ऐसा नहीं बताऊंगा जो आपकी कस्टम एच्टी आपको हमेशा उसी में कहला चाहिए जो आप शुरू से कहलते आ रहा है उसी में खेला चीए क्योंकि आगर आप इसी आपने देखा ही होगा इनका गेम प्ले कितना तगड़ा होता है यहां पर देखो मैं भी टूपिंगर में हिलना हूँ और मैं कि इसली वन टैप मार पा रहा हूं तो गईस मैं आप यहां पर आज आपको साथ ऐसे टिप्स एंट्रेक्स दूँगा जिनकी मज़से अगर और यहां पर बहुत ज़्याथा वास्ट हो जाएगा है आप लूगां अच्छे से मार पाऊ होगए और यहां पर जो आप गलती करते हो ना मत्तुप कि कस्ट्म है चुटियमिंग कई गलती से जम कर रहे थे और गलती से हो जो जो इसको वाले बटन खुल गया नहीं तो चल सेंट्रों के साथ तो इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमाई चैनल पे नहीं आ रहे हो तो जद लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना वीडियो को लाइक भी कर देना तो इस सबसे पहली टिप की और बात करतें जो की रहेगा यहां पर बैलेंस तो आइ आप ज्यादा प्रेशर क्रियेट करेंगे अपने किसी संपे जैसी राइट संप में आपने बहुत ज्यादा बटन्स लगा लिए तो आप एजली मुमेंट नहीं कर पाओ यार। क्यूंकि हर हम आपके पास सब दो ही उंगलिया है तो दोनों इंगलियों में आपको इस तरी आप यहां पर थोड़ी से चेंजिस कर लेना जिसकी वैसे ना आपका जो थम के जो राइट थम रहेगा ना उस पर बहुत साथा बटन देख सकते हो जैसे कि जंप वाला क्राउच वाला राइट फायर बटन और उपर जो यह क्या बोलते हैं गन स्विच वाला और रोटेट तो आप जो है क्या कर सकते हो ने घठ और इसको उपर ले जाना भागो या तो इस साइड ले जाना जिसकी वाएसे जो यहां पर जो बहुत करना कर सकते हो और इसे ही आप अलबटन का यूजञा करो किि ज्यादा वटण करने से कोई फायदा नहीं होगा यहां पर पूइंट नमर टू रहेगा यहां पर बटन तो यहां पर जो आपका मूवमेंट वाला बटन रहता है इसको आपको जीरो साइस पर कर रखना अगर आपका नहीं है तो कर लेना वहां बहुत अच्छे बढ़ेगा इसके उपर में जादा एक्स्प्लिनेशन नहीं दूंगा बस आप जीरो साइस पर लेना इससे आपका मुवमेंट में फायदा मिलेगा अब बढ़ते हैं थर्ड नमर के पॉइंट के और थर्ड नमर के पॉइंट है यहां पर फायर बटन साइज तो इस फायर बढ़तन को थोड़ा मिडल में रखना इसको थोड़ा से नीचे रखना जैसरी से मैं रख रहा हूं यहां पर और इसकी वैसे होगा क्या आपको बहुत सारा स्पेस मिल जाएगा ड्रेक करने के लिए और आप इसली ड्रेक कर पाऊगा और वन टैप लगा पाऊगे आप दिता है इस फ्रीफायर के अंदर खास कर शॉट रेंज के अंदर यूंकि अगर आप जल्दी से वहां स्विच करने नहीं जाओ नहीं तो आप अच्छे से गेंप्ले नहीं घर पाऊंगे और आसानी से एनिमी को नहीं मार पाऊंगे आपने देखा हुए है में टेंज अश जल्दी से दूसरी वालिवाली न को सुच करके आ जाते हैं तो अगर आपको सुच करने नहीं पर आपके पास दो बहुत important होता है नहीं तो आप दूसरा क्या कर सकते हो सेटिंग में जाकर यहां पर आपका quick reload reload नहीं होता है वेपन शिच वाला जो बटन रिता है इसको इनेबल on कर देना है और फिर से अपनी custom स्विचिंग वाले बटन का यूज कर रहे ना उसको अधर साइट रख देना ठीक है जिस तरीके से मैं दिखा रहा हूं इस तरीके से आप रखोगे तो आप इसली गन स्विच्च भी कर पाऊगे बट इस पर पूरा डिपेंट आपको करना है जो आपको मतलब जिस जो आप मे साइट रहेगे हैज हमारे जो इसक्रीन की लेटेकिए के यहां पर बनाएंगे क्योंकि गया देखो आगर आप ढहांते दिखोंगे तो ये लिफट साइट रहेगी आपस कितने सारे बटन हो चुकि तो इसकी वैशे बहुत मिलता है आपको अगर किसी बड़ब बfires कब साइस बढ़ ओगे तो यहां पर पोलेता हूं तो अब किया कर सकते हो आदो जो आपका प्लीयर वाला बेटन का money देता ना चहां उपल ले जाके साइस बड़ा दख सकते हो और मेडिकेट वाले का भी बड़ा सकते हो और आपके जो सारे आइकन रहे हो बड़े हो जाएंगे और आपको इनफ स्पेस मिल जाएगी ठेक है अब रहते हैं आपको सिक्स नमबर टिप की और तो यह गल्दी का इस बहुत लोग कर करने वाला और जो आपका ग्लू वाल वाला बटन देता है ना इनके बीच में डिस्टेंस बहुत कम रखो एक्दामी कम रखो और इनके साइज 100 पर कर देना क्योंकि गलती से भी अगर आपने इनके अलावा कहीं और भी लेफ्ट साइड में प्रेस कर दिया जैसे कि यहां अगर आपने गलती से दबा दिया तो होगा क्या ना वहीं पर आपका मुवमेंट रुक जाएगा क्योंकि जो मुवमेंट वाला बटन देता है न वह सको सेंस कर लेगा और वहीं पर आप जो आपका जो एक्रेक्टर रहेगा रुक जाएगा जिसकी वैसे जो भी शॉर्ट फुल कर लेना और ट्रांस्परेंसी चाहें तो गिरा देना और और जो है काई इनके स्वीच में थोड़ा डिसेंस कम रखना इससे आपको जरूर फाइदा मिलेगा आप जो है दोड़ते दोड़ते भी लगा पाऊ तो होपसों कि आप यह समझ गया होंगे कि क्या बोलना च बटन रहेगा इसकी अगर ट्रांस्परेंसी आप फुल करकर रहोंगे तो उसकी में से होगा क्याना आपको इसली एनिमी नहीं दिखेगा तो आपको हमेशा काई दिए गन्मॉक्स वाले बटन की ट्रांस्परेंसी कम लेनी है और यहां पर से यह जो आपका स्पिलिंट करन कर लेना इनकी ट्रांस्परेंसी कम करने से होगा कहना काई यह आपको पता चलता आपको जो है बहुत खाली-खाली लगे और आपको यह नहीं लगेगा कि मैं बटन दवाने तो आप इसली गेंप्ले कर पाऊगे तो यही मैंने आज जो है साथ आपको टिप्स एंट्रिक्स बताई से यह को लेकर टूपिंगर के लिए चांग तो आपको बता सकता हूं थ्री फिंगर के वीणद देखने को मिलेके बहुत सी चीज्चेज में होतहीं हो मुट्रे भीडियो और भी ट्रवीड, इसी कि यहाई पूरे विडिवीड को ऑन्दकर गए तो इसीगे पसंद् और चैनल पिल नए आए तो सब्सक्राइब कर देना तो मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ किसी नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए घाई घाई